इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DUB versus ABD Dubai जो है और अबू धाबी के बीच में मैच खेला जाएगा। UAE T twenty league है, ये मैच नंबर आठ है इन लोगों का। मैच जो है आठ बजे से ही स्टार्ट होगा। वीडियो को पूरा देखिए, आपको फुल स्टार्ट्स इन्फॉर्मेशन के साथ में इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। माई मास्टर इलेवन एप्लीकेशन पे अगर आप देखोगे ना, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये का दोनों ही मैचेस में गिव है, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में और इंटरनेशनल टी ट्वेंटी लीग में। तो भाई विजन मास्टर इलेवन को भी जो है आप डाउनलोड कर लेना, हमने डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक डाल रखी है। टेलीग्राम पर भी जो है आपको लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी आप जाके जुड़ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने टेलीग्राम की भी लिंक डाल रखी है। डायरेक्टली हम मैच के बारे में बात करते हैं। Dubai Capitals DUB और Abu Dhabi Kings ABD. Match number eight है UAE T twenty league का और ये Dubai International Cricket Stadium जो है UAE के वेन्यू पे खेला जाएगा। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, बैलेंस पिच है, बैट बॉल दोनों को अच्छा सपोर्ट मिलता है, अच्छी जो है ग्राउंड है। यहाँ पर अगर आप देखोगे ना एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर तो भाई एक रन है, जो कि काफ़ी अच्छा और डिसेंट सा माना जाता है। फास्ट बॉलर्स को जो है अच्छा स्विंग मिलता है, विकेट्स मिलते हैं, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और गाइज वीडियो को लाइक जरूर से कर दिया करें, आपका एक लाइक जो है चैनल को काफ़ी सपोर्ट करता है, हमें मोटिवेशन मिलती है, तो आप वीडियो को लाइक जरूर से अपना एक दे दिया करें। वेन्यू स्टैट्स की बात की जाए, इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे टोटल 124 जो है टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, 48 बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है और 75 बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 157 है, हाईएस्ट स्कोर 219 रन, लोवेस्ट स्कोर उनसठ रन है। अब 124 मैचेस में क्या हुआ है, 43 मैचेस में 100 जो है 50 से नीचे का स्कोर बना है, 150 से 170 रन के बीच में जो है उनतालीस बार स्कोर बना है, 170 से 190 के बीच में 30 बार और 190 से ऊपर जो है 12 बार स्कोर बना है। वेन्यू पर वैसे कंटिन्यू जो है मैचेस हो रहे हैं, 22 जनवरी को मैच खेला गया था, 21 जनवरी को और 20 जनवरी को। तो यहाँ पर आप कंटिन्यूअस जो है मैचेस देख सकते हैं। लास्ट के मैचेस में अगर आप देखोगे बैट सेकंड करने वाली टीम ने जो है सारे के सारे मैचेस जो है विन किए हैं। विकेट्स की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हो 12 विकेट गिरी है, यहाँ पर भी 12 विकेट गिरी है, यहाँ पर भी 12 विकेट गिरी है, यहाँ पर 11 विकेट गिरी है और यहाँ पर 11 विकेट गिरी है। तो जनरली 12-13 विकेट का सिनेरियो आप लेके चल सकते हो कि इतना जो है लगभग गिरता है और वही 160 से 170 रन के बीच में बनता हुआ दिखाई देगा। एवरेज स्कोर लास्ट के पाँच मैचेस का अगर बात की जाए तो 145 का ही है और अगर आप देखोगे टोटल विकेट्स तो लास्ट के पाँच टोटल मैचेस में टोटल जो है 60 विकेट गिरे हुए हैं। बयालीस बार बैट बयालीस बार यहाँ पर जो है फास्ट बॉलर्स ने बयालीस विकेट लिए हैं और 18 विकेट जो है स्पिनर्स ने लिए हैं। तो ये भी जो है एक सिनेरियो है। टोटल अगर आप देखोगे 60 विकेट गिरे हैं पाँच मैचेस में, लगभग 12 विकेट गिरते हैं हर मैच में। और गाइज यहाँ पर फास्ट बॉलर्स ने जो है काफ़ी अच्छे जो है विकेट्स निकाले हैं, लगभग 80 परसेंट। अब हम बात करते हैं हेड टू हेड के रिकॉर्ड की। तो हेड टू हेड के रिकॉर्ड में अगर आप देखोगे ना तो टोटल दो जो है टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, दोनों के दोनों मैच जो है Dubai Capitals की टीम ने विन किया है। ये वाला मैच यहाँ पर जेएसके और पीआर लिख गया तो उसको इग्नोर करना। यहाँ पर जो है Dubai Capitals की ही टीम ने जो है दोनों मैचेस विन किए हैं। ये आप जो है इनका देख सकते हो, ये वाला इग्नोर कर देना, ठीक है। Dubai Capitals की टीम ने जो है दोनों मैचेस विन किए हुए हैं। अब हम बात करते हैं दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म की। तो देखो दोनों ही टीम ने जो है दो दो मैचेस टूर्नामेंट में खेले हैं। अपना पहला मैच जो है दोनों ही टीम जीत गई थी और बैट सेकंड किया था, जबकि लास्ट वाले दोनों मैच में जो है दोनों ही टीम ने, दुबई ने और जो है अबू धाबी ने, इन दोनों ने बैट फर्स्ट की और बैट फर्स्ट करते हुए दोनों ही टीम लॉस कर गई हैं। यहाँ पर वैसे अगर देखा जाए दुबई की टीम जो है अच्छा स्कोर करती है, हर मैच में लगभग जो है 150 प्लस जो है स्कोर करती है, ज़्यादा विकेट्स खर्च नहीं करती। मुझे यहाँ पर फेवरेट टीम जो नज़र आ रही है वो Dubai Capitals की टीम जो है फेवरेट नज़र आ रही है। अब हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले हम Dubai Capitals की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। डेविड वार्नर के साथ में आर गुरबाज आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। वन डाउन पे जैक फ्रेजर हैं, उसके बाद सैम बिलिंग्स है, सिकंदर राजा है, रोमन पवेल है, जेसन होल्डर है, राहुल चोपड़ा है, रोल्फ वॉर्डेर मेवार है और आकिफ राजा के साथ में डी चमीरा है। Dubai Capitals की प्लेइंग इलेवन है, काफ़ी अच्छी जो है बैट और बॉल इनकी जो है लग रही है, टीम काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग लग रही है। और इंपैक्ट प्लेयर में लास्ट मैच में जो है केन रिचर्डसन आपको खेलते हुए दिखाई दिए थे। अबू धाबी टीम की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आलिशान सरफू के साथ में एंड्रू गोज जो है आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद माइकल पेपर है, फिर सैम हैन है, लॉरेन इवांस है, इमाद वसीम है, आंद्रे रसेल है, रवि बोपारा है, डेविड विली है, सुनील नारायण है और जोशुआ लिटिल है। अबू धाबी टीम की ये प्लेइंग इलेवन है। दोनों ही टीम की playing eleven with batting order player role हमने लिखा हुआ है। मतीउल्लाह खान जो है अबू धाबी टीम की तरफ से लास्ट मैच में एज अ इंपैक्ट प्लेयर आपको खेलते हुए दिखाई दिए थे। प्लेयर की अगर मैं रिसेंट फॉर्म की बात करूं, David Warner 20 run last match, R Gurbaz 15 run, Jack Fraser 14 run, Sam Billings ने जो बावन किया, सिकंदर रजा 48 रन लेकिन कोई विकेट नहीं ले पाए, अच्छी जो है इनिंग्स खेलते हैं। एक एक प्लेयर का आपको यहाँ पर पूरा स्टैट्स दिखाई देगा, जिनका वेन्यू स्टैट्स अवेलेबल है, हेड टू हेड का स्टैट्स है, सभी चीज़ें हमने लिखी हुई है। ये लास्ट मैच की जो है Dubai Capitals की बॉलिंग डिटेल्स है। इसमें अगर आप देखोगे ना, डी चमीरा को सिर्फ चार विकेट मिला था, बाकी सारे जो है विकेटलेस रहे थे, सबने जो है ओवर डाले थे। पावर प्ले में गेंदबाजी कौन कराएगा, तो जेसन होल्डर और डी चमीरा आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे। केन रिचर्डसन और यहाँ पर जो है आपको बता दें कि रोल्फ वॉर्डेर मेवार या सिकंदर रजा, ये आपको डेथ में जो है गेंदबाजी करते हुए मिल सकते हैं। अबू धाबी किंग की अगर मैं बात करूं, एंड्रू गोज लास्ट मैच में तीन रन पे आउट हुए, लेकिन इसके पहले वाले मैच में इन्होंने जो है सौ रन किए थे और बहुत ही अच्छी जो है इनिंग्स खेली थी, मैन ऑफ द मैच भी रहे थे। इसके अलावा इनकी पूरी टीम जो है लास्ट मैच में फेल रही थी, आप देख सकते हो लास्ट मैच की इनिंग्स हमने लिखी हुई है। इनकी लास्ट मैच की हम बॉलिंग देखते हैं। ये लास्ट मैच की जो है इनकी पूरी बॉलिंग डिटेल्स है। इसमें अगर आप देखोगे मतीउल्लाह खान को सिर्फ एक, एक विकेट मिला था, बाकी जो है इनकी टीम पूरी तरीके से फ्लॉप रही थी। डेविड विली जहाँ आपको जो है पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे जोशुआ लिटिल के साथ में, और डेथ में अगर मैं गेंदबाजी की बात करूं तो आंद्रे रसेल, जोशुआ लिटिल, यही जो है आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिलने वाले हैं।
टॉप पिक्स की बात करते हैं। टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे? Jason Holder, Andre Russell, Sikandar Raza, David Warner, R Gurbaz, Jake Fraser, Lauren Evans और सैम बिलिंग्स। ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग की टीम में, आप इन प्लेयर्स को जो है रखना मेरे भाई। काफ़ी सारे लोग लेके आ रहे हैं तो आपको भी इनको प्रेफर करना चाहिए। स्मॉल लीग की टीम में अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन जा रहे हैं ना, Jason Holder, Andre Russell, Sikandar Raza और डेविड वार्नर, ये चार आपको जो है one of the best option मिलती है स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन करने के लिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इन्हीं चार में आप जो है कैप्टन वाइस कैप्टन जाओ। ग्रैंड लीग की टीम में अगर आप जा रहे हैं ना तो आर गुरबाज को आप जो है ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग की टीम में, बहुत बढ़िया जो है ऑप्शन रहने वाले हैं और अपने दिन पे काफ़ी अच्छा करते हैं। 2023 काफ़ी अच्छा गया हुआ है, 2024 भी इनका बहुत अच्छा जा रहा है। जैक फ्रेजर जो है रिसेंटली आपने बिग बैश में देखा होगा, अच्छा खेल रहे थे, बढ़िया खेलते हैं। लॉरेन इवांस भी बिग बैश में काफ़ी अच्छा खेल रहे थे, बढ़िया खेल रहे थे, शानदार खेल रहे थे। सैम बिलिंग्स ये अंडररेटेड प्लेयर रहते हैं लेकिन अपने दिन पे बहुत अच्छा करते हैं। रिसेंटली ये चारों प्लेयर्स जो है बिग बैश खेल के आ रहे हैं और अच्छी फॉर्म में है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा ग्रैंड लीग की टीम में वन बाई वन करके as a captain vice captain आप ट्राई कर सकते हो। हालांकि अच्छी अच्छी इससे भी ऑप्शंस हैं, Andre Russell, Sikandar Raza, David Warner, Holder, इनको इनके साथ में इन चारों का जो है आप कॉम्बिनेशन जो है ग्रैंड लीग की टीम्स में बना सकते हैं। Dubai Capitals की पूरी फुल स्कोर डिटेल और अबू धाबी किंग्स की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की हमने यहाँ पर स्कोर डिटेल शेयर की हुई है, तो आप दोनों ही टीम की यहाँ पर स्कोर डिटेल जो है देख सकते हैं। टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल रखी है। टेलीग्राम इंपॉर्टेंट रहेगा, वहीं पर आपको जो है मैं ट्राई करूंगा स्मॉल लीग की टीम देने के लिए और मिनी जीएल की टीम देने के लिए। इन्वेस्टमेंट की अगर बात की जाए तो यार नॉर्मल ही इन्वेस्ट करना, दो मैचेस हैं, South Africa T twenty league, UAE T twenty league, तो ये वाला मैच भी मैं कवर करूंगा, ये वाला भी कवर करूंगा। इसकी वीडियो जो है तीन चार बजे के आसपास आपको मिल जाएगी हमारे ही चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर लेना। अब हम यहाँ पर अपनी जो है थ्री मेंबर फोर मेंबर की जो है टीम रेडी कर लेते हैं। तो भाई विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करेंगे। आपको जो है Sam Billings, R Gurbaz, Michael Pepper और एंड्रयू गॉस, आपको जो है चार ऑप्शंस मिलती है। एंड्रयू गॉस ने एक मैच में बहुत ही अच्छा जो है परफॉर्म किया था। अगर आप देखोगे भाई सेंचुरी मारी थी, 148 पॉइंट देकर गए थे, बहुत शानदार जो है खेले थे उस मैच में, लास्ट तक जो है टिके रहे थे। तो मुझे लगता है कि ये ग्रैंड लीग की ही ऑप्शन रहते हैं। आर गुरबाज यहाँ पे सेफ ऑप्शन है, सैम बिलिंग्स के साथ में आप जा सकते हो, माइकल पेपर को भी जो है आप ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना। अब बात करें बैटिंग सेक्शन में, डेविड वार्नर हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे। मैंने रोमन पॉवेल को भी अपनी टीम में लिया है, कम बॉलों में जो है ज़्यादा रन करते हैं। जैक फ्रेजर को आप लेके जा सकते हो, मैं नहीं ले पाया हूँ, बाकी यहाँ पर कुछ खास ऑप्शन मुझे नजर नहीं आ रही। लॉरेन इवांस को भी आप ले सकते हो, आपके ऊपर है, मैं फिलहाल उनको प्रेफर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अदर बहुत सारी ऑप्शन है। रसेल को लिया है, सिकंदर रजा को लिया है, सुनील नारायण को लिया है, जैसन होल्डर को लिया है, डेविड विली को लिया है और यहाँ पर इमाद वसीम को लिया है। रोल्फ वर्ड में वार जनरली एक विकेट तो आपको निकाल के दे ही देते हैं, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है इसीलिए मैंने ड्रॉप किया हुआ है।
बॉलिंग में अगर मैं बात करूं तो मैंने डी चमीरा को प्रेफर किया है। साथ ही साथ यहाँ पर देखो आपको Kane Richardson as a substitute player आपको लास्ट मैच में खेलते हुए दिखाई दिए थे। इसके अलावा कुछ खास ऑप्शन नहीं है। फिलहाल अभी के लिए मैंने जोशुआ लिटिल को अपनी टीम में प्रेफर किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए, नो डाउट सिकंदर राजा मेरे कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टन मैंने जो है रसेल को यहाँ पर किया हुआ है। टीम प्रीव्यू की बात कर लेते हैं गाइज। अगर टीम प्रीव्यू में देखोगे छः प्लेयर मैंने Dubai Capitals के लिए हैं, अबू धाबी किंग्स के मैंने पांच प्लेयर लिए हैं। आर गुरबाज है हमारी टीम में, डेविड वार्नर है, रोवमैन पॉवेल है, सुनील नारायण है, आंद्रे रसेल है, जेसन होल्डर है, सिकंदर रजा है, डेविड विली है, इमाद वसीम है, जोशुआ लिटिल है और डी चमीरा है। चेंजेस क्या कर सकते हो, डेविड विली इमाद वसीम की जगह पे आप चाहो तो एक्स्ट्रा बैटर को लेके जा सकते हो, लेकिन ये टीम मुझे जो है काफ़ी अच्छी और बैलेंस टीम लग रही है, स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है, तो मैं ट्राई करूंगा इसी टीम के साथ में जाने का। देखते हैं अगर प्लेइंग इलेवन में कोई चेंज नहीं होगी, मैं इसी टीम के साथ में जो है कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाला हूं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहो, सपोर्ट करते रहो। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।